Hello students, welcome back my YouTube channel A KAY EDUCATION. I hope कि आप अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ कक्षा 10 के science chapter 1 के बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, जो कि हर साल पूछे गए हैं और हो सकता है इस बार एग्ज़ाम में पूछ ले। तो आप एक बार अगर चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखिए पहला क्वेश्चन। आपका पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस रसायन का उपयोग आप फोटोग्राफी में होता है? इसमें आपका उत्तर होगा ऑप्शन ए, सिल्वर ब्रोमाइड। आपका दूसरा क्वेश्चन है, F E two O three plus two A L oblique A L two O three plus two F E किस प्रकार की अभिक्रिया है? यानी इसमें बताना है कि यह एक संयोजन अभिक्रिया है या द्विविस्थापन अभिक्रिया है या वियोजन अभिक्रिया है या विस्थापन अभिक्रिया है। तो देखिए इसमें, इसमें ऑक्सीजन एफ ई टू फेरस के साथ ऑक्सीजन जुड़ी हुई है और उत्पाद जहाँ बन रहा है वो ऑक्सीजन एल्यूमिनियम के साथ जुड़ चुकी है, यानी धातुओं का क्या हो रहा है, विस्थापन हो रहा है। तो यह कौन सी अभिक्रिया होगी? विस्थापन अभिक्रिया। अगला क्वेश्चन है, भुजे हुए चूने का सूत्र है, यानी भुजे चूने का सूत्र कौन सा होगा? आपका इसमें ऑप्शन स कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भुजे हुए चूने का सूत्र है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो श्वसन, श्वसन क्या है? एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला क्वेश्चन है, दानेदार जिंक पर तंतु HCl डालने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो इसमें आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी हाइड्रोजन गैस। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कोयले का दहन किस प्रकार की अभिक्रिया है? यानी कोयले का दहन, कोयले का दहन क्या होगा? कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड बनाती है, यानी कोयले का दहन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होगा। तो यह किस प्रकार की अभिक्रिया है? ये संयोजन और ऑक्सीकरण दोनों ही प्रकार की अभिक्रिया है, यानी इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, ए और वह दोनों, यानी संयोजन अभिक्रिया और ऑक्सीकरण अभिक्रिया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला क्वेश्चन है, वसा युक्त तथा तेलीय युक्त खाद्य सामग्रियों में अपचयन रोकने वाले पदार्थ कहलाते हैं।
इसमें आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी प्रतिऑक्सीकारक, यानी प्रतिऑक्सीकारक है वो क्या करते हैं, तेलीय जो भी खाद्य सामग्री है उनमें उपचयन होने से रोकते हैं, यानी खराब होने से रोकते हैं। अगला क्वेश्चन है, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो इसमें आपका ऑप्शन बी सही होगा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। आपका अगला क्वेश्चन है, दीवारों पर सफ़ेदी करने के लिए किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? तो आपका इसमें होगा बिना भुजा हुआ चूना, यानी जिसे हम कली के नाम से जाने जाते हैं। एक सफ़ेद रंग का पाउडर होता है जो हम दीवारों को सफ़ेदी प्रदान करने के लिए किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन के अगला क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट के टूटने से प्राप्त होता है। तो इसमें आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी ग्लूकोज। अगला क्वेश्चन है आपका, संगमरमर या चूने पत्थर का रासायनिक सूत्र है। तो इसमें आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी कैल्शियम कार्बोनेट। अगला क्वेश्चन है, एक पदार्थ का दो बार छोटे सरल अणुओं में टूटना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो इसमें आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी वियोजन अभिक्रिया। क्या होगा? वियोजन। वियोजन या अपघटन अभिक्रिया में क्या होगा कि कोई भी एक पदार्थ है वो क्या है, दो छोटे छोटे सरल अणुओं में टूट रहे हैं, यानी एक उत्पाद है उस दो या दो से अधिक, यानी अभिकारक जो है दो या दो से अधिक उत्पाद में टूट जाएगा।
हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।